Hello everybody and welcome to my E-Lesson ये है हमारा इफ फॉर्मुला की क्लास नंबर 4 यहाँ पर मैं इफ फॉर्मुला के अंदर दो और फॉर्मुला डालना चिखाऊंगा आपको बड़ा मस्त है यहाँ बड़ा अच्छा एक्जामपल लिया हमने प्रॉफिट लॉस का कि अगर मेरी टोटल सेल्स 6,000 है तो मेरी कॉस्ट और 12,000 है तो मेरे को कितना क्या हुआ क्या लॉस हुआ की प्रॉफिट हुआ तो एक्जल ही यहाँ पर बता रहा है लॉस हुआ और 6,000 डॉलर का हुआ यह नेट लॉस मैंने यह भी टेक्स्ट वैल्यू मैंने फॉर्मले से लिखवाई है और यह 6,000 यहाँ पर ब्राकेट में दिख रहा है जबकि यह नेगेटिव दिखना चाहिए मेरे को यह इसा क्यों दिखा रहा है क्योंकि एक्सल का एक बिल्ट इन फीचर है कि अगर वह नेगेटिव वैल्यू हो तो आपको ऐसे ब्राकेट में दिखाएगा तो समझ लेना कि नेगेटिव वैल्यू है अब एक्सामपल चेक करें यहाँ पर अगर माली जे मेरी सेल्स हो गई तेईस हजार तो यह नेट प्रॉफिट बन गया और यह ग्यारा हजार हो गया लेकिन यही अगर मेरी कॉस्ट चौबिस हजार डॉलर हो गई तो नेट लॉस हो गया यहाँ पर और यहाँ पर एक हजार bracket में आ गया, अब ये formula तो मैंने पिछले में डालना सिखा दिये कैसे करते हैं, इस वाले को अब सीखते हैं कि इसको हम सही कैसे करें, कि इसमें यहाँ पे proper 1000 आये, bracket वगरा ना आये और दो formula's if में use करके होगा वो, so is equal to if logical test है कि मेरी sales अगर cost से ज़्यादा है, तब value if true, तब क्या होना चाहिए, तब हम formula यूज करें, तब formula यूज करें, ये minus ये, simple, sales minus cost, अब value अगर false है, यानि कि अगर sales cost से ज़्यादा नहीं है, तो क्या करना चाहिए, तब cost को तब cost में से sale को minus कर दो, simple, ये color भी देख रहे हैं, देखो, अगर sale मेरी cost से ज़्यादा है, तो sale में से cost को minus कर दो, लेकिन अगर cost sale से ज़्यादा है, तो cost में से sale को minus कर दो, bracket कर दो close, और ये देखो, net loss एक हजार लिखावा आ रहा है यहाँ पर, पचीस हजार sale कर देते हैं हम तो, net profit एक हजार लिखा आ रहा है, ये net profit डालना तो मैंने अलड़ी सिखा दिया, कि अगर पिछले वीडियो में, अगर sales इस से ज़्यादा है, तो text value क्या होने चाहिए, ये profit, अगर sales इस से कम है, तो अपना text value होने चाहिए, net loss लेकिन असली game यहाँ पर है यहाँ पर हमने if में दो formula डाले है उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा ये file जरूर डाउनलोड कर लीजेगा free में mylisten.org से और अगर आपको वीडियो ये पसंद आया है उमीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा so until the next video this is your guru signing off for the day have a wonderful day ahead happy learning